Hello students, welcome to Eklavya study point. आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम class 12th economics की। बुक हमारी है Indian economic development. Unit second का हमारा ये चैप्टर नंबर फाइव है और एक से चार तक जो चैप्टर हम पहले ही कर चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो जो चैप्टर हमारा है वो है ग्रामीण विकास। तो ग्रामीण विकास के बारे में जानेंगे हम इस चैप्टर के अंदर। आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कर लीजिए, जो class twelfth ESP new group नाम से है। इस पे आपको हमारे चैनल से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ नोट्स हैं या लेक्चर की जो भी पीडीएफ हैं वो मिल जाएंगी। इंपॉर्टेंट्स को भी, भी अपडेट्स रहती है वो बता दी जाएगी। साथ ही जो भी क्वेश्चन पेपर्स वगैरह इंपॉर्टेंट वो सारे आपको यहाँ से प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। और अगर आपको हमारे डिटेल नोट्स पढ़ने हैं तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं जो Eklavya study point dot com नाम से है। इसमें आपको ट्वेल्थ के चैप्टर वाइज सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एमसीक्यू या जो भी इंपॉर्टेंट पेपर के लिए है वो सारी चीज़ें यहाँ पर प्रोवाइड करवा दी जाएंगी। तो आज समझते हैं हमारे टॉपिक्स कौन-कौन से हैं जिन पे हम डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम समझेंगे ग्रामीण विकास के प्रमुख मुद्दे क्या हैं या ग्रामीण विकास क्या है, और ऋण और विपणन की क्या समस्याएं हैं इनकी, सहकारी समितियों की क्या भूमिका होती है इसको देखेंगे, कृषि विविधीकरण को देखेंगे, साथ ही कुछ वैकल्पिक खेती जैसे जैविक खेती इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं हम ग्रामीण विकास का क्या अर्थ है कि ग्रामीण विकास क्या होता है। ग्रामीण विकास का अर्थ है ग्रामीण क्षेत्रों के सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए एक कार्य योजना। जैसा कि हम जानते हैं कि जो हमारा ग्रामीण क्षेत्र है वो काफी पिछड़ा हुआ है और बहुत समय से पिछड़ा हुआ है, यहाँ पर ज्यादा प्रगति हमें देखने के लिए नहीं मिलती। तो गवर्नमेंट के द्वारा कुछ ऐसी नीतियां बनाई गई जिससे ग्रामीण गांव का जो है वो विकास किया जा सके, यानी जो ग्रामीण है, ग्रामीण क्षेत्र हैं उनका विकास किया जा सके। तो इसके लिए कार्य योजना बनाना ही क्या है, ग्रामीण विकास है। कार्य योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में मौजूदा यानी अभी और उभरती हुई चुनौतियों पर ध्यान केंद्रित करना है। ठीक है, तो कार्य योजना किस लिए करी जाएगी? कार्य योजना इसलिए करी जाएगी कि ग्रामीण क्षेत्रों में क्या-क्या समस्याएं हैं, यानी मौजूदा क्या चुनौतियां हैं और आने वाले समय में और क्या चुनौतियां आ सकती हैं। तो इन सब चीजों के लिए एक कार्य योजना बनाई जाती है। ग्रामीण विकास एक व्यापक, व्यापक शब्द है। यह मूलतः ग्रामीण अर्थव्यवस्था के उन घटकों के विकास पर ध्यान केंद्रित करने पर बल देता है जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था के स्वर्णीय विकास में पिछड़ गए हैं। तो हमारा सर्वांगीण विकास का मतलब यह है कि बहुत सारी ऐसी चीजें हैं ग्रामीण क्षेत्र में जिनके ऊपर आज भी काम नहीं हो पाया है, आज भी ये क्षेत्र काफी पिछड़े हुए हैं। तो कार्य योजना ऐसी बनाई जाएगी ताकि ग्रामीण अर्थव्यवस्था का भी विकास किया जा सके, ताकि ग्रामीण क्षेत्र भी आगे आ सके। तो इन पर ध्यान देना ही जो है वो है ग्रामीण विकास है।
भारत में कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जो चुनौतीपूर्ण हैं और जिनमें विकास के लिए कोई पहल की, कई पहलों की आवश्यकता है, यानी बहुत सारे कामों की आवश्यकता है। तो भारत में ग्रामीण विकास के लिए बहुत सारी चीजों पर अभी भी काम करने की जरूरत है। ठीक है, वे इस प्रकार इनको हम देख सकते हैं, जैसे साक्षरता, विशेषकर नारी साक्षरता, शिक्षा और कौशल का विकास। तो भारत में ग्रामीण क्षेत्र में अभी भी ये सब चीजें जो हैं वो काफी पिछड़ी हुई हैं। तो साक्षरता पर विशेष ध्यान दिया जाए, खासकर महिलाएँ, महिलाओं की जो शिक्षा पर उतना ध्यान नहीं दिया गया, तो इनको आगे बढ़ाना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ग्रामीण विकास के लिए। स्वास्थ्य, जिसमें स्वच्छ और जन स्वास्थ्य दोनों शामिल हों, तो स्वास्थ्य सुविधाएँ भी उत, उत, उत्तम दर्जे की हमें देखने को नहीं मिलती हैं अपने क्षेत्रों में, क्योंकि वहां पर अच्छे जो चिकित्सालय नहीं है, ठीक है, हॉस्पिटल्स वगैरह नहीं है, और जो बेसिक सुविधाएं के लिए प्राइमरी जो हेल्थ सेंटर है वो उपलब्ध नहीं है, तो ये भी एक समस्या है। तो ग्रामीण विकास के लिए शिक्षा के साथ स्वास्थ्य भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ ही भूमि सुधार, भूमि सुधार की भी बहुत इंपॉर्टेंट जरूरत है, क्योंकि जब से भारत आज़ाद हुआ है तो भारत के आज़ादी के बाद से ही खेतों में बहुत सारी समस्याएँ देखने को मिली हैं कि कुछ लोगों के पास बहुत ज़्यादा खेत है, कुछ लोगों के पास खेत ही नहीं है, और अगर खेत हैं भी तो छोटी-छोटी जगहों पर है, और उनको इकट्ठा करके खेती करना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए भूमि में सुधार करने की भी बहुत ज़रूरत है। प्रत्येक क्षेत्र के उत्पादन संसाधनों का विकास, चाहे वो प्राथमिक क्षेत्र हो, प्राथमिक क्षेत्र के जो भी आते हैं, चाहे वो कृषि हो गया, पशुपालन हो गया, या फिर खनन क्षेत्र हो गया, तो इन सब चीज़ों पे जो प्राथमिक क्षेत्र हैं उनके उत्पादन का जो है विशेष ध्यान देना, ताकि क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र जो होते हैं ज़्यादातर प्राथमिक क्रियाकलापों पर निर्भर होते हैं, और अगर प्राथमिक क्षेत्रों के उत्पादन पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा तो ग्रामीण अपनी अर्थव्यवस्था का वैसे ही विकास कर लेंगे। तो इसलिए ग्रामीण विकास के लिए उत्पादन संसाधनों का विकास करना भी बहुत जरूरी है। आधारित संरचना का विकास, ठीक है, आधारित संरचना का मतलब होता है कि जो बेसिक चीज होती है एक जगह की, जिससे मनुष्य अपना विकास कर सके, जैसे बिजली, सिंचाई, साख यानी ऋण, विपणन, बाजार वगैरह, परिवहन सुविधाएँ, ग्रामीण सड़कों के निर्माण सहित राजमार्ग की पोषक सड़कें बनाना, कृषि अनुसंधान विस्तार और सूचना प्रसार। तो ये सारी जो है किसी एक ग्रामीण क्षेत्र की जो है वो बेसिक चीजें हैं। तो इन आधारभूत संरचनाओं का विकास करना बहुत जरूरी है, तभी ग्रामीण विकास हो सकता है। निर्धानन, निर्धनता निवारण और समाज के कमजोर वर्गों की जीवन दशाओं में महत्वपूर्ण सुधार के विशेष उपाय, जिसमें उत्पादक रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। तो निर्धनता निवारण बहुत जरूरी है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में उतना रोजगार नहीं होता, लोग प्राथमिक क्रियाओं में लगे रहते हैं, उस वहीं पर कहीं कृषि क्षेत्र में एक मजदूर के रूप में काम करते हैं, तो उनकी आमदनी उतनी अच्छी नहीं हो पाती है। तो इसलिए वो ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो निर्धनता के शिकार हैं। तो गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, इन निर्धनता को दूर करने के लिए उनके लिए कुछ ऐसे कार्यक्रम चलाने चाहिए जिससे उनको रोजगार वगैरह मिल सके और वो अपनी निर्धनता यानी जो बेसिक जरूरतें हैं उनको, यानी रोटी कपड़ा और मकान जैसी जरूरतों को कम से कम पूरा कर सके। तो इसके लिए भी सरकार को जो है वो विशेष ध्यान देना चाहिए। तो ये सारी जो चुनौतियाँ हैं हमारे देश के ग्रामीण विकास में, इसमें अगर इन्हें कम किया जाए या इन्हें सुधार दिया जाए तो हमारा ग्रामीण विकास काफी अच्छे से हो सकता है। ग्रामीण विकास क्यों जरूरी है? अब बात आती है कि ग्रामीण विकास की जरूरत क्यों है। तो भारत में अधिकांश गरीब लोग ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं, जहां उन्हें जीवन की बुनियादी आवश्यकताओं तक पहुंच नहीं है। तो जैसा हमने अभी देखा भी कि ज्यादातर हमारे यहाँ जो आबादी है वो क्या है, ग्रामीण क्षेत्र की आबादी है। आज भी बहुत सारी जनसंख्या है जो ग्रामीण क्षेत्र में लगी हुई है और वहीं पर प्राथमिक क्रियाकलापों से अपना कार्यभार संभालती है। तो उनकी जो बेसिक आवश्यकताएं हैं उनको भी पूरा नहीं किया गया है, ठीक है ना। बिजली वगैरह, सड़क वगैरह, स्वास्थ्य वगैरह की सुविधाएं जो हैं, स्कूल वगैरह की सुविधाएं हैं, वो भी अभी उन्हें प्रोवाइड नहीं कराई गई हैं। तो इसलिए जो है भारत में ग्रामीण क्षेत्र जो है वो काफी गरीबी में है और उनका विकास करना बहुत जरूरी है। हमारी कुल आबादी का लगभग 22% अभी भी गरीबी रेखा के नीचे है। यानी अगर हम अपने देश की जनसंख्या की बात करें तो 22% लोग आज भी जो हैं वो गरीबी रेखा के नीचे हैं, यानी कि उनको बुनियादी जो चीजें हैं, जो बेसिक चीजें हैं, वो भी नहीं मिल पा रही हैं। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में अधिकतम हिस्सेदारी रखने वाली कृषि पिछले 50 वर्षों में 2.7% की मामूली दर से बढ़ रही है। यानी अगर हम अपने कृषि, कृषि की जो कृषि जो अर्थव्यवस्था है उसके विकास की बात करें तो उसकी विकास दर भी बहुत धीमी है और हमारी जीडीपी में कृषि का योगदान भी जो है वो उतना देखने को नहीं मिल पाता कि उस हिसाब से वो प्रगति कर रहा है। क्यों? क्योंकि हम ग्रामीण विकास पर ध्यान नहीं दे पाते हैं, गवर्नमेंट सही से उनका ख्याल नहीं रखती है, उनको जो बेसिक सुविधाएं हैं वो मुहैया नहीं करवा पाती है। इस वजह से हमारा जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है वो काफी पिछड़ी, पिछड़ी अर्थव्यवस्था में गिनी जाती है। 2007 से 12 के दौरान कृषि उत्पादन में 3.2 की वृद्धि हुई। सकल घरेलू उत्पाद में कृषि क्षेत्र की हिस्सेदारी घट रही थी और औद्योगिक और सेवा क्षेत्र की हिस्सेदारी में वृद्धि हुई थी। हालांकि कृषि क्षेत्र पर निर्भर आबादी में कई कोई महत्वपूर्ण बदलाव नहीं दिखा है। यानी अगर हम देखा जाए तो हमारा जो प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र है वो बड़ी तेजी से आर्थिक वृद्धि की दर हासिल कर रहा है कर रहा है या फिर कह सकते हैं कि आर्थिक वृद्धि दर काफी अच्छी है। अगर जीडीपी में योगदान भी देखा जाए तो हमारा द्वितीयक और तृतीयक जो क्षेत्र है वो काफी आगे हैं। वहीं जो हमारी प्राथमिक क्षेत्र है यानी जो कृषि क्षेत्र है उसमें जो हमारा अगर जीडीपी की हिस्सेदारी देखी जाए वो बढ़ी तो है थोड़ी बहुत, लेकिन इतनी नहीं बढ़ी है कि वो ग्रामीण क्षेत्र का विकास कर सके। तो ये भी एक समस्या है। इसके अलावा उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे से 2012 के दौरान कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर घटकर घटकर तीन प्रतिशत प्रति वर्ष रह गई है, जो पहले की वर्षों की तुलना में अधिक थी। यानी जो पहले हमारी जो अर्थव्यवस्था थी, ग्रामीण क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था, वो ठीक थी और बढ़ भी रही थी, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही हमने नई आर्थिक नीति अपनाई तो नई आर्थिक नीति के ऊपर जो गवर्नमेंट का ध्यान था वो ज्यादातर दूसरी और तीसरे क्रियाकलापों पर ज्यादा हो गया, तो वो क्षेत्र तो विकसित होते चले गए, लेकिन कृषि क्षेत्र पे उतना ध्यान ना दिए जाने के कारण, या ध्यान दिया भी गया तो कुछ क्षेत्रों में, कुछ राज्यों में ध्यान दिया गया तो वो तो ठीक ठाक हैं, लेकिन अगर हम और राज्यों की बात करें जो पिछड़े हुए राज्य हैं या जिन पे उस तरह का विकास नहीं हुआ है, वो पिछड़ते ही चले गए। और यहाँ तक कि हमारी जो जीडीपी है वो भी जो है कृषि क्षेत्र में देखी जाए तो उसका विस्तार भी काफी धीमा हुआ है। इसलिए भारत की वास्तविक प्रगति तभी संभव है जब ग्रामीण क्षेत्रों और ग्रामीण लोगों का विकास हो सके, ताकि भारत का समग्र विकास हासिल किया जा सके। तो भारत के समग्र विकास के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है ग्रामीण क्षेत्रों का विकास, क्योंकि हम आज भी हमारे देश के अंदर ज्यादातर जो आबादी है वो ग्रामीण क्षेत्रों में बसती है। अगर उनकी बेसिक सुविधाएं ही पूरी नहीं हो पाएंगी तो वो अपना विकास नहीं कर सकते। तो इसलिए अगर समग्र भारत का विकास करना है तो ग्रामीण क्षेत्रों का विकास करना बहुत जरूरी हो जाता है। आइए अब देखते हैं कि ग्रामीण विकास की चुनौतियां कौन-कौन सी हैं, यानी जो ग्रामीण विकास है उसमें कौन-कौन सी चुनौतियां आती हैं। तो सबसे पहली जो चुनौती है वो है हमारी ग्रामीण ऋण की चुनौती, कि जो ग्रामीण लोग होते हैं उनको उधार में पैसे की जरूरत होती है, क्योंकि हमने देखा कि एक लंबा टाइम पीरियड होता है कृषि के बीच में और उस समय भी उनकी बहुत सारी जरूरतें होती हैं और उन जरूरतों को पूरा करने के लिए वो लोग क्या लेते हैं, ऋण लेते हैं। और इसी में जो दूसरा आता है वो है ग्रामीण विपणन की चुनौती, यानी उन्होंने अगर अपना उत्पादन कर भी लिया तो उस उत्पादन को बाजार तक कैसे पहुंचाएं और कैसे बाजार में बेचकर उस पर मुनाफा कमाएं, ये भी एक बड़ी चुनौती है हमारे यहाँ ग्रामीण विकास की। तो ग्रामीण विकास में जो ऋण की चुनौती है वो क्या होती है? कृषि में फसल की बुआई और आय प्राप्ति के बीच लंबे समय के अंतराल के कारण किसानों को ऋण की साख सख्त आवश्यकता होती है और ये तीन प्रकार के होते हैं। तो अगर हम देखें बेसिक तौर पर जो ग्रामीण कृषक होते हैं उनको जो ऋण की जरूरत होती है वो तीन तरह की ऋण की जरूरत होती है। पहला जो होता है वो होता है अल्पकालीन ऋण। तो अल्पकालीन ऋण मुख्य रूप से बीज हो गए, उर्वरक हो गए, कीटनाशक, ठीक है ना, और कीटनाशकों के साथ ही बिजली बिलों का भुगतान के लिए ऋण की आवश्यकता पड़ती है। तो यानी जो छोटी छोटी सी जरूरत होती है उनकी, उनके लिए भी उन्हें क्या करना पड़ता है, ऋण लेना पड़ता है, क्योंकि उनकी जो फसल तैयार होती है और जो बिकने का टाइम होता है वो लगभग तीन से चार महीने का होता है और उस समय भी उनकी बहुत सारी जरूरतें होती हैं, तो उनकी जरूरतों के लिए वो क्या करते हैं, अल्पकालीन ऋण लेते हैं। तो ये ऋण आमतौर पर छह से बारह महीने की अवधि के लिए लिए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं मध्यम अवधि के ऋण। तो किसानों को कुछ ऋण जो होते हैं वो मध्यम अवधि की आवश्यकता के लिए होते हैं, जैसे मशीनरी की खरीद, अगर उन्हें कोई मशीन खरीदनी है, बाड़ के निर्माण करने हैं, कुओं की खुदाई करनी है, तो ऐसे ऋण आमतौर पर बारह से पांच, बारह महीने से पांच साल की अवधि के लिए लिए जाते हैं।
दीर्घकालीन ऋण, दीर्घकालीन ऋण की आवश्यकता अतिरिक्त भूमि की खरीद, यानी अगर उन्हें क्या करना है, ज्यादा जमीन खरीदनी है उसकी जरूरत के लिए होता है। मौजूदा भूमि पर स्थायी सुधार करने के लिए होती है, यानी अगर उनकी मौजूदा जमीन जो खराब है उनको ठीक करने के लिए। ऐसे ऋणों की अवधि पांच से बीस साल के बीच होती है। तो इन आ, इसको जो है थोड़ा लंबा टाइम लगता है, तो इसलिए दीर्घकालीन के लिए ऋण लिए जाते हैं। तो इस तीन प्रकार के ऋणों की जो जरूरत है किसानों को पड़ती है, जिससे वो अपना खर्चा चला सक चला पाते हैं। ग्रामीण ऋण के स्रोत, अब सबसे बड़ी बात आती है कि जो किसान हैं उनको ऋण कहां से प्राप्त हो, तो उनके लिए जो ऋण के स्रोत होते हैं वो दो तरह प्रकार के होते हैं। पहला जो होते हैं वो गैर संस्थागत स्रोत होते हैं और जो दूसरे होते हैं वो संस्थागत स्रोत होते हैं। तो दो जगहों से ये लोग ऋण प्राप्त करते हैं। इनको समझते हैं ये चीजें क्या हैं। तो सबसे पहले समझते हैं गैर संस्थागत स्रोत क्या है, यानी ऋण के जो स्रोत हैं जहां से जो ग्रामीण लोग होते हैं वो ऋण लेते हैं, वो कौन-कौन से स्रोत हैं। जमींदार, ग्रामीण व्यापारी, साहूकार भारत में गैर संस्थागत ग्रामीण ऋण के तीन महत्वपूर्ण स्रोत हैं। तो लोग क्या करते हैं, अपने गांव के जो जमींदार बड़े लोग होते हैं, ठीक है, जो व्यापारी वगैरह होते हैं, जो साहूकार होते हैं, उनसे क्या होते हैं, ब्याज पर ऋण ले लेते हैं, क्योंकि इनको लेना बहुत आसान होता है और ये इनके जान पहचान के भी होते हैं, तो ये ज्यादातर प्रेफर करते हैं कि भाई इनसे ऋण ले, ऋण पर पैसे ले लिए जाएं, और ये लोग इनको दे भी देते हैं। परंपरागत रूप से किसानों की अधिकांश ऋण आवश्यकताएं इन स्रोतों के माध्यम से ही पूरी की जाती हैं। तो पुराने समय से लोग क्या है, इन लोगों से ऋण लेते आए हैं। पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत में किसानों द्वारा लिए गए कुल ऋण में गैर संस्थागत स्रोतों का हिस्सा तिरानवे प्रतिशत था। यानी अगर हम पहली पंचवर्षीय योजना की बात करें तो उस समय जो किसानों के लिए जो ऋण के स्रोत थे, महत्वपूर्ण स्रोत थे, वो यही लोग थे। यहीं से वो लोग क्या करते थे, अपना ऋण लिया करते थे। हाँ, यहां पर बस ये एक समस्या बहुत ज्यादा होती है कि इनकी जो ब्याज दरें होती हैं वो बहुत ज्यादा होती हैं, जो बाद में किसानों के लिए एक शोषण का कारण भी बन जाती हैं। संस्थागत स्रोत क्या है? 1981 तक संस्थागत स्रोत ग्रामीण ऋण के प्रमुख रूप में संस्थागत स्रोतों में शामिल किया गया। तो बाद में संस्थागत जो एक ऋण व्यवस्था शुरू करी गई भारत में, सरकार, सहकारी समितियां, वाणिज्य बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। तो ये जो महत्वपूर्ण समितियां थीं जिन्होंने सहकारी समिति हो गई या सरकार हो गए या वाणिज्य बैंक हो गए या क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हो गए, तो इनको जो एक संस्थागत रूप से किसानों को ऋण देने के लिए ये विशेष प्रावधान किए गए और इन प्रावधानों के द्वारा इन लोगों के जरिए संस्थागत तरीके से जो है किसानों को ऋण देने की व्यवस्था शुरू करी गई ताकि उनका उनको आर्थिक शोषण से बचाया जा सके।
पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत में किसानों की ऋण आवश्यकताओं में इसका योगदान केवल सात प्रतिशत था, लेकिन वर्तमान में इनकी इनकी हिस्सेदारी बढ़कर 66 प्रतिशत से अधिक हो गई है। ठीक है, यानी समय के साथ साथ जो संस्थागत ऋण के जो स्रोत हैं उनमें सुधार आया है और लोग ज्यादातर जो है इन संस्थाओं से अब ऋण लेते हैं। तो ये भी एक बड़ी बात है, क्योंकि ये जो होते हैं एक संस्थागत होते हैं तो इनमें जवाबदेही होती है, तो ये थोड़े आर्थिक शोषण से जो किसान होते हैं वो बच जाते हैं। भारत में ग्रामीण ऋण प्रदान करने वाली कुछ महत्वपूर्ण संस्थाएं और एजेंसियां, तो संस्थागत बहुत सारी संस्थाएं हैं भारत के अंदर जो ऋण उपलब्ध करवाती हैं, उनके बारे में समझते हैं। सहकारी ऋण समितियां, सहकारी ऋण समितियां किसानों को उचित ब्याज दर पर पर्याप्त ऋण प्रदान करती हैं। ये समितियां फसल उत्पादन बढ़ाने के उद्देश्य से विविध कृषि कार्यों में मार्गदर्शन भी करती हैं और वर्तमान में सहकारी समितियों के ग्रामीण ऋण प्रवाह में 16 से 17 प्रतिशत योगदान है। तो ये सहकारी ऋण समितियां जो हैं ये सरकार द्वारा व्यवस्थित रहती हैं और मेन कारण ये होता है भाई इनका कि ये क्या करती हैं, ब्याज के साथ साथ किसानों को फसल उत्पादन के तरीके भी बताती हैं कि कौन सी फसल से उनको ज़्यादा फायदा हो सकता है और कैसे वो अपना जो है उत्पादन वगैरह बढ़ा सकते हैं। तो इसका ये फायदा है। तो ये सहकारी ऋण समितियां हैं जो ग्रामीण क्षेत्रों में ऋण प्रोवाइड करवाती हैं। सेकंड, भारतीय स्टेट बैंक और अन्य वाणिज्य बैंक। तो हमारे जो स्टेट बैंक हो गया, जो भी हम वाणिज्य बैंक हो गए, एसबीआई वगैरह हो गए, या जो भी नॉर्मल बैंक है, वाणिज्य बैंक है, वो सारे बैंक भी क्या करते हैं, किसानों को ऋण जो होते हैं वो उपलब्ध करवाते हैं ताकि वो अपनी कृषि या और सब कामों के लिए जो है वो काम कर सके। ग्रामीण ऋण पर ध्यान केंद्रित करते हुए 1955 में भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना की गई थी। ग्रामीण ऋण की जरूरतों को पूरा करने के लिए वाणिज्य बैंकों की भूमिका बढ़ाई गई है। इसी कारण 1969 में कुछ बैंक राष्ट्रीयकरण भी किए गए। ठीक है, तो इसलिए ध्यान देना जरूरी था ग्रामीण क्षेत्रों पर। और अगर प्राइवेट बैंक थे वो अपनी मनमानी करते थे तो बाद में गवर्नमेंट ने क्या किया, उन बैंकों का भी राष्ट्रीयकरण कर दिया। ठीक है, ताकि किसानों को क्या हो सके, उचित ब्याज दर पर ऋण जो है प्रोवाइड करवाया जा सके। राष्ट्रीयकृत वाणिज्य बैंकों को निर्देश दिया गया कि वे किसानों को सीधे और साथ ही सहकारी समितियों के माध्यम से अप्रत्यक्ष रूप से ऋण प्रदान करें। तो इनको निर्देश दिया गया कि भाई आप लोग क्या करो, जो किसान हैं जिनको जरूरत है उनकी जरूरत के हिसाब से उनको ऋण प्रोवाइड करवाओ। ठीक है, तो इससे भी काफी फायदा हुआ किसानों को, उनको जो ऋण जो थे वो सस्ते दामों पर मिले और वो अपने जो काम है उनको पूरा कर सकें। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड, ये सबसे इंपॉर्टेंट संस्था है जो किसानों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और उनके लिए काफी काम भी करती है ये संस्था। नाबार्ड ग्रामीण ऋण और उससे संबंधित आर्थिक गतिविधियों के क्षेत्र में नीति, यानी कि किस तरह से ऋण प्रोवाइड करवाया जाएगा, योजना और संचालन को संभालने वाली एक शीर्ष संस्था है। ठीक है, तो इस संस्था का काम क्या है, ये जो होते हैं ग्रामीण ऋण जो भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं उनकी एक एपिक संस्था है या कह दें शीर्ष संस्था है जो पूरा नियंत्रण रखती है कि कौन सी योजना बनाया जाए, किस तरह से उनको ऋण प्रोवाइड किया जाए, किस तरह से उनकी आर्थिक जरूरतों को पूरा किया जाए। ठीक है, तो ये बिल्कुल वैसे ही काम करती है जैसे वाणिज्य बैंकों के लिए आरबीआई करता है।
इसके प्रमुख कार्य इस प्रकार हैं। पहला, ग्रामीण क्षेत्रों में ऋण प्रदान करने वाली संस्थाओं के लिए शीर्ष वित्त पोषण एजेंसी के रूप में कार्य करना, ठीक है। यानी क्या करती है कि जो भी ग्रामीण ऋण प्रोवाइड करवा रही हैं एजेंसियां, तो उनके लिए उनको अगर पैसे या किसी चीज की जरूरत है तो वो है वो नाबार्ड द्वारा पूरा किया जाता है। सेकंड, ऋण वितरण प्रणाली में सुधार के लिए उचित उपाय करना, बैंक को ऋण संस्थाओं के पुनर्गठन और कर्मियों के प्रशिक्षण पर ध्यान केंद्रित करना। तो वो ये लोग जो भी ऋण से संबंधित जो भी नीतियां होती हैं वो बनाते हैं और लोगों को प्रशिक्षित करते हैं किस तरह से ऋण को प्रोवाइड करवाया जाए ग्रामीण स्तर पर। सभी ऋण संस्थाओं की ग्रामीण वित्त पोषण गतिविधियों का समन्वय करना, यानी जो भी हमारे यहाँ जो संस्थागत एजेंसियां हैं जो ऋण प्रोवाइड करवा रही हैं उन पर ध्यान देना कि वो किस तरह से ऋण दे रही हैं और क्या उनकी प्रोसेस है। भारत सरकार, राज्य सरकार, रिजर्व बैंक और नीति निर्माण से संबंधित अन्य राष्ट्रीय स्तर की संस्थाओं के साथ संपर्क बनाए रखना। तो जो भी केंद्र स्तर की हो गई या राज्य स्तर की जो भी संस्थाएं हो गई तो उनके साथ इनका कांटेक्ट होता है और ये ध्यान देती रहते हैं कि भाई क्या सुधार किए जा सकते हैं और क्या सुधार हो रहे हैं या क्या निर्देश राज्य स्तर पर या केंद्र स्तर पर आ रहे हैं, तो उन सारी योजनाओं का संचलन संचालन जो है इनके द्वारा किया जाता है। इसके द्वारा पुनर् वित्त पोषित परियोजनाओं की निगरानी और मूल्यांकन भी करना होता है। तो ये लोग क्या करते हैं कि जो भी ऋण से संबंधित एजेंसियां या जो भी ऋण प्रोवाइड करवा रही हैं ग्रामीण क्षेत्रों पर, उन सब पर नजर रखना, ठीक है ना, उनका पुनर्वित्त पोषित यानी अगर उनमें कुछ समस्याएं हैं तो उनको सुधारना, ठीक है, और उनकी जो भी परियोजनाएं हैं उनकी उन पर निगरानी रखना कि काम सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये नाबार्ड जो है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर से क्वेश्चन भी आता है पेपर में, तो ये याद रखने की जरूरत है, ठीक है। तो ये नाबार्ड का जो है वो काम होता है। स्वयं सहायक समूह, ठीक है, तो नेक्स्ट आते हैं हमारे स्वयं सहायता समूह जो है। तो जो स्वयं सहायता समूह जैसे नाम से ही पता लगता है, ये लोग ऋण की सुविधा जो व्यवस्था जो है वो अपने आप ही करते हैं, यानी एक ग्रुप होता है लोगों का और वो ग्रुप के लोग ही क्या करते हैं, पैसे को इकट्ठा करते हैं और जिनको जरूरत होती है उनको ऋण के रूप में देते हैं। ये एक संगठनात्मक ढांचा है जो आमतौर पर गरीब या कमजोर वर्ग के लोगों को एक साथ लाकर उनकी आर्थिक और सामाजिक स्थिति को सुधारने का काम करता है, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं, जो भी गरीब और गरीब लोग हैं, जो पिछड़े हुए लोग हैं, जिनके पास आर्थिक संसाधन की कमी है, उनको क्या करते हैं ये लोग आपस में इकट्ठा करके आर्थिक और सामाजिक स्थिति को अच्छा करने की कोशिश करते हैं। इनका ध्यान मुख्य रूप से उन ग्रामीण गरीबों पर है जिनकी औपचारिक बैंकिंग प्रणाली तक कोई स्थायी पहुंच नहीं है, यानी जिनको पता ही नहीं है कि संस्थागत स्रोतों से कैसे लोन लिया जा सकता है या उनको कागजी कार्रवाई का ज्ञान नहीं होता और वो लोन वगैरह से थोड़ा डरते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं कि सेल्फ हेल्प ग्रुप बना लेते हैं, ठीक है, या स्वयं सहायक समूह बना लेते हैं और वो खुद यहाँ से क्या होते हैं, आपस में एक दूसरे को ऋण प्रोवाइड करवाते हैं। इनके लक्षित समूहों में छोटे और सीमांत किसान, कृषि और गैर कृषि मजदूर, कारीगर आदि शामिल होते हैं, यानी छोटे स्तर के जो काम करता लोग होते हैं उनको इनमें शामिल किया जाता है।
स्वयं सहायता समूह प्रत्येक सदस्य से न्यूनतम योगदान द्वारा छोटे अनुपात में बचत को बढ़ावा देते हैं। एकत्रित धन से जरूरतमंद सदस्यों को उचित ब्याज दरों पर ऋण दिया जाता है, जिससे छोटे छोटी किस्तों में चुकाया जाना होता है। तो इसमें ये लोग क्या करते हैं, साथ एक साथ रहते हैं, एक साथ रह के ये क्या करते हैं, एक ऐसा संगठन बनाते हैं। उस संगठन में सब एक छोटा अनुपात यानी एक छोटी धनराशि के साथ क्या करते हैं, कंट्रीब्यूट करना शुरू करते हैं, सहयोग देना शुरू करते हैं, पैसा देते हैं और वो पैसा रखा जाता है और उस पैसे से जिसको जरूरत होती है उसको ऋण प्रोवाइड करवाया जाता है और एक सस्ती किस्त उसकी बना दी जाती है, जिससे वो टाइम टू टाइम अपना जो भी ऋण लिया हो उसको पूरा चुका सके। तो ये व्यवस्था की जाती है सेल्फ हेल्प ग्रुप द्वारा। मार्च 2012 तक कथित तौर पर 43 लाख से अधिक एसएचजी ऋण से जुड़े हुए हैं और एसएचजी यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप में महिलाओं के सशक्तिकरण में भी मदद मिली है। तो ज्यादातर हमें देखने को मिलता है कि सेल्फ हेल्प ग्रुप जो काफी अच्छे से काम कर रहे हैं, यानी हम देख सकते हैं कि कथित तौर पर अगर सैंतालीस लाख जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं और इसमें महिलाओं का योगदान बहुत जरूरी होता है। जो महिलाएं होती हैं वो ग्रामीण स्तर पर इन समूहों में इनकी भागीदारी हमें ज्यादा देखने को मिलती है। हालांकि उधार मुख्य रूप से उपभोग उद्देश्यों तक ही सीमित है और नागण्य अनुपात कृषि उद्देश्यों के लिए उधार लिया जाता हो। इसकी सबसे बड़ी समस्या ये है कि ये लोग जो उधार लेते हैं, ये उधार का जो उपभोग करते हैं, ये अपने उपभोग पर खर्च करते हैं, ना कि ये कृषि या अन्य उद्देश्यों के लिए इसका यूज करते हैं। तो ये जो बेसिक जरूरतें होती हैं, डेली वाइज की जरूरतें होती हैं, ठीक है ना, उन सब चीजों का जो यूज है वो ज्यादा होता है इन ऋणों के स्रोतों से, ठीक है। तो एक ये समस्या है, ये आर्थिक क्रियाकलापों के लिए थोड़ा कम ऋण लेते हैं, उपभोग के लिए ज्यादा लेते हैं। तो ये थोड़ी सी एक समस्या है इन, इन सेल्फ हेल्प ग्रुप की। अब समझते हैं ग्रामीण बैंकिंग का आलोचनात्मक मूल्यांकन, कि जो ग्रामीण बैंकिंग है, जो हम ग्रामीण बैंक कह रहे हैं कि भाई यहाँ से लोगों को ऋण मिल जाता है या इनकी जो उनको जो सुविधाएं मिलती हैं इनसे काफी इनका अच्छा प्रोसीजर हो जाता है या काफी अच्छी चीजें कर लेते हैं, तो कि कहां तक सही है। सबसे पहले अपर्याप्तता, देश में ग्रामीण ऋणों की मात्रा अभी भी इसकी मांग की तुलना में अपर्याप्त है, यानी जितने लोगों को ऋण चाहिए उतने लोगों को ऋण मिल ही नहीं पाता, सबसे बड़ी समस्या ये है। संस्थागत स्रोतों का अपर्याप्त कवरेज, जो संस्थागत ऋण व्यवस्था है वो अपर्याप्त बनी हुई है क्योंकि वे देश के सभी ग्रामीण किसानों को कवर करने में विफल रही है, यानी हर ग्रामीण क्षेत्र तक जो है संस्थागत स्रोतों की ऋण की जो पहुंच है वो मौजूद नहीं है, तो ये भी एक समस्या है। मंजूरी की अपर्याप्त राशि, किसानों को स्वीकृत ऋण की राशि भी अपर्याप्त है, परिणाम स्वरूप किसान अक्सर ऐसे ऋणों को अनुत्पादन उद्देश्यों के लिए मोड़ देते हैं, ऐसे ऋण के मूल उद्देश्य को ही कमजोर कर देते हैं। सबसे बड़ी समस्या ये भी हो जाती है इनकी कि इनको जितना ऋण चाहिए होता है उतना ऋण इनको मिल नहीं पाता, तो वो लोग क्या करते हैं, उस ऋण का कुछ और इस्तेमाल कर लेते हैं, यानी जो जिस लिए ऋण लिया होता है वो काम ही नहीं हो पाता है। ये भी एक बड़ी समस्या है।
गरीब या सीमांत किसानों पर कम ध्यान, जरूरतमंद छोटे और सीमांत किसानों की ऋण आवश्यकताओं पर कम ध्यान दिया गया है। दूसरी ओर बेहतर ऋण के कारण संपन्न किसानों पर अधिक ध्यान दिया जा रहा है। सबसे बड़ी समस्या ये ही है कि ये जो ऋण है ये कौन लेते हैं, इन ऋणों का सबसे ज्यादा फायदा कौन उठा रहा है, जो अमीर किसान हैं, ठीक है ना, उनको इनका ज्यादा फायदा होता है। जो छोटे और सीमांत किसान हैं उनकी तो पहले तो ऋण तक पहुंच ही नहीं है, और अगर इनको मिलता भी है तो बहुत कम मात्रा में दिया जाता है। तो इसलिए फायदा कौन उठा जा रहा है, जो ऋणों का फायदा है, इन ऋणों का फायदा जो है वो अमीर किसान ज्यादा उठा रहे हैं। बढ़ते बकाया, बकाया की समस्या चिंता का विषय है। कृषि ऋण लगातार एक ऐसा क्षेत्र बना हुआ है जिसमें बकाया राशि बढ़ने का मूल कारण खराब पुनर्भुगतान क्षमता है। एक सबसे बड़ी समस्या यहां पर यह भी है कि लोन तो ले लिया जाता है लेकिन लोन वो चुका नहीं पाते हैं, ठीक है, जिसके परिणाम स्वरूप ऋण एजेंसियां किसानों को ऋण देने में सतर्क हो रही हैं। यानी बहुत सारे ऐसे किसान होते हैं जो ऋण तो ले लेते हैं लेकिन वो चुकाते नहीं, और जब ऋण एक बार चुकाया नहीं जाता है तो जो भी एजेंसियां होती हैं, जो भी संस्थागत स्रोत होते हैं, वो बाद में किसानों को ऋण देने से पहले सोचते हैं, और उस समय समस्या ये आती है कि जिनको जरूरत होती है उनको लोन भी नहीं मिल पाता है। तो ये कुछ समस्याएं हैं हमारे देश के अंदर। अब समझते हैं ग्रामीण विपणन की चुनौतियां। ये तो हमने देख लिया कि भाई किस तरह से किसान को अपने उत्पादन को करने के लिए ऋण की जरूरत होती है, ठीक है। अगर मान लिया किसान ने अपना उत्पादन कर लिया है तो उसको बाजार तक पहुंचाने की भी बहुत सारी चुनौतियां हैं भारत के ग्रामीण क्षेत्र के अंदर। कृषि बाजार प्रणाली, कृषि विपणन का अर्थ है कृषि विपणन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें देश भर में विभिन्न कृषि वस्तुओं का संयोजन, भंडारण, प्रसंस्करण, परिवहन, पैकेजिंग, ग्रेडिंग और वितरण शामिल है। यानी कि जब अनाज का उत्पादन हो जाता है तो विपणन के लिए इन सब चीजों की जरूरत पड़ती है, और इन सब चीजों के लिए भी सरकार द्वारा उचित व्यवस्था नहीं देखने को मिलती है। तो ये भी एक बड़ी समस्या है। ग्रामीण लोगों को ना केवल वित्त के संबंध में समस्याओं का सामना करना पड़ता है, बल्कि अपने माल के विपणन में भी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। यानी कि एक तो सबसे बड़ी समस्या उनका उत्पादन है, और उत्पादन के बाद उसको बेचना भी एक बड़ी चुनौती उभर कर आती है सामने किसानों के लिए। कृषि विपणन प्रणाली एक कुशल तरीका है जिसके द्वारा किसान अपने अधिशेष उत्पादन को उचित और उचित मूल्यों पर बेच सकें, क्योंकि किसान जो उत्पादन करता है और उस उत्पादन को भंडारण करके या उचित दाम पर बेचने के लिए जरूरी है कि ये सारी सुविधाएं जो हैं वो दी जाएं। अगर ये सुविधाएं नहीं मिल पाती हैं तो किसान जो है वो अपनी फसल का अच्छा दाम नहीं पाता। तो ये एक भी सबसे बड़ी चुनौती है भारत के अंदर कि भाई ग्रामीण क्षेत्रों को जो है, जो उत्पादन हो भी जाता है उसका उचित समर्थन मूल्य भी नहीं मिल पाता है।
इस प्रकार कृषि विपणन को इस प्रकार परिभाषित किया जा सकता है जिसमें शामिल है। तो किस तरह से हम कहेंगे भाई हमारे यहाँ जो ग्रामीण विपणन केंद्र की को किस तरह से परिभाषित कर सकते हैं, तो कह सकते हैं कि जब हम उत्पादन कर लेते हैं तो उत्पादन करने के बाद यानी कटाई के बाद उत्पादन को इकट्ठा करना एक सबसे बड़ी चुनौती है, क्योंकि किसानों के पास इतने बड़े भंडारण गृह तो होते नहीं है कि वो अपना सारा अनाज वहां रख सकें, क्योंकि बारिश का भी खतरा रहता है, बारिश आने से अनाज खराब हो सकते हैं। उत्पादन का प्रोसेस करना, जैसे अनाज से भूसा अलग करना, ठीक है, अनाज और भूसे को अलग करने के लिए किसानों को मशीनों की जरूरत होती है, तो उसके लिए भी कुछ व्यवस्थाएं होनी चाहिए। उत्पादन को उसकी गुणवत्ता के अनुसार ग्रेड करना, यानी जो अनाज होता है वो अलग अलग कैटेगरी के अनाज होते हैं, कुछ अच्छे अनाज होते हैं, कुछ थोड़े कम अच्छे होते हैं, तो उनको ग्रेड करना भी जरूरी होता है। और ये कौन करता है, ये हमारे यहाँ जो होता है कि जो एक विपणन केंद्र बनाए जाते हैं जहां पर किसान अपना लेकर जाते हैं अनाज और वहां पर ग्रेडिंग होती है कि उनके अनाज की गुणवत्ता को बताया जाता है। खरीदारों की पसंद के अनुसार उत्पादन को पैक करना और उसके बाद किसको बेचने के लिए जो पैकेजिंग होती है वो इंपॉर्टेंट है। भविष्य में बिक्री के लिए उत्पादन को स्टोर करना, और अगर किसान को लगता है कि भाई उनको अभी बचा के रखना चाहिए और भविष्य में उसको बेचना चाहिए, अच्छा प्राइस मिलेगा, तो उसके लिए भी कुछ व्यवस्था। जब कीमत आकर्षक हो तो उत्पादन को बेचना। तो ये सारी जो समस्याएं, यानी अगर ये सारी चीजें जो हैं किसानों की जो सबसे बड़ी समस्याएं, इनको हल करना बहुत जरूरी है विपणन के क्षेत्र में। सरकार द्वारा विपणन प्रणाली के सुधार के लिए शुरू किए गए उपाय। तो गवर्नमेंट ने विपणन के सुधार के लिए क्या-क्या किया है? तो गवर्नमेंट ने सबसे पहले विनियमित बाजार बनाए हैं। विनियमित बाजार स्थापित किए गए हैं जहां उपज की बिक्री और खरीद की निगरानी सरकार किसानों और व्यापारियों के प्रतिनिधियों सहित बाजार समिति के द्वारा की जाती है। यानी जो भी उत्पादन होता है जब वो बाजार में जाता है तो गवर्नमेंट के जो लोग हो, जो गवर्नमेंट के जो प्रतिनिधि हैं वो इन सब चीजों को ध्यान से देखते हैं, उनको बताते हैं कि भाई कि किस प्रकार का अनाज है और कितनी गुणवत्ता है और कितना उसका प्राइस है, ताकि उचित तराजू और बाट के उपयोग पर कड़ी निगरानी के साथ बाजार प्रणाली को पारदर्शी बनाया जा सके। यानी जब किसान अपना सामान बाजार में विपणन केंद्रों में बेचने के लिए लेकर जा रहे हैं तो वहां पर सरकार को क्या कर, सरकार क्या करती है तो तराजू और बाट और ऐसी व्यवस्था करती है ताकि उनके साथ धोखा ना हो सके, जो उनका एग्जैक्ट वैल्यू है, जो उनका उत्पादन है, उस पर उनको प्राइस मिल सके। बाजार समितियां सुनिश्चित करती हैं कि किसानों को उनकी उपज का उचित मूल्य मिल सके, ठीक है ना। तो जो समितियां बनाई गई हैं बाजार समितियां गवर्नमेंट के द्वारा, तो उनका मेन उद्देश्य यही होता है कि जो ग्रामीण लोग हैं, जो उनका उत्पादन है, उनका उनको अच्छा मूल्य मिल सके। सहकारी कृषि विपणन समितियां, सरकार सहकारी कृषि विपणन समितियों के गठन को प्रोत्साहित कर रही है। इन समितियों के सदस्यों के रूप में किसान खुद को बाजार में बेहतर सौदागर पाते हैं, सामूहिक बिक्री के माध्यम से अपनी उपज का बेहतर मूल्य प्राप्त करते हैं। तो गवर्नमेंट क्या करती है, सहकारी कृषि यानी अपना जो अनाज है वो बहुत सारे लोगों के सामने रखती है, ठीक है ना, और जिसको उचित लगता है उसको किसान बेचते हैं। भंडारण सुविधाओं का प्रावधान, संकट बिक्री से बचने के उद्देश्य से सरकार किसानों को भंडारण सुविधा प्रदान कर रही है। केंद्रीय और राज्य भंडारण निगम किसानों को भंडारण स्थान प्रदान करने वाली प्रमुख सरकारी एजेंसियां हैं। तो गवर्नमेंट क्या करती है, बहुत सारे गवर्नमेंट जो होते हैं वो भंडारण गृह बनाती है जहां पर किसान जो है वो भविष्य के लिए अपनी अनाजों को रख सकते हैं और जब उनको लगे कि भाई ये इस टाइम हमारा उचित मूल्य है तो उस समय वो क्या कर सकते हैं, उसको बेच सकते हैं। भंडारण किसानों को उस समय अपनी उपज बेचने में मदद करता है जब बाजार मूल्य आकर्षक होता है। ठीक है, तो ये सारी सुविधा भी कौन देगा, ये सारी सुविधा भी गवर्नमेंट देती है और गवर्नमेंट ने बहुत सारे जो है भंडारण गृह बना भी रखे हैं। सब्सिडी वाला परिवहन, रेलवे किसानों को शहरी बाजारों में अपनी उपज लाने के लिए सब्सिडी वाले परिवहन की सुविधा दे रहा है, जहां अक्सर उन्हें बेहतर सौदा मिल जाता है। ठीक है, तो एक स्थान से दूसरे स्थान यानी गांवों से शहरों में अपना सामान बेचने के लिए रेलवे द्वारा उनको परिवहन में कुछ सब्सिडी भी दी जाती है। सूचना का प्रसार, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया और प्रिंट मीडिया किसानों को बाजार से संबंधित जानकारी, विशेष रूप से बाजार में मूल्य व्यवहार से संबंधित जानकारी देने में सक्रिय रूप से लगे हुए हैं। इससे किसानों को यह तय करने में मदद मिलती है कि उन्हें कितना और कब बेचना है। यानी गवर्नमेंट क्या करती है, समय समय पर सूचनाएं देती है कि भाई कौन से अनाज का कितना मूल्य चल रहा है और कितना है, तो इस हिसाब से किसान जो है अपने उचित मूल्य जब उसका हो उस समय अपने उत्पादन को है वो बेच सकते हैं। एमएसपी की नीति, एमएसपी नीति यानी न्यूनतम समर्थक मूल्य नीति कृषि विपणन प्रणाली में सुधार के लिए सरकार द्वारा शुरू किया गया एक महत्वपूर्ण कदम है। एमएसपी किसानों को यह आश्वासन देता है कि उनकी उपज सरकार द्वारा निर्देशित मूल्य पर ही खरीदी जाएगी। यानी किसानों को एक एमएसपी जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस हो गया या न्यूनतम समर्थन मूल्य हो गया, यानी गवर्नमेंट एक पैसा, एक जो प्राइस होता है वो तय कर देती है कि भाई इससे कम कीमत पर उनका सामान नहीं खरीदा जाएगा। तो ये भी एक अच्छा तरीका है उनके उत्पादन को वाजिब दाम दिलाने का। बेशक किसान खुले बाजार में एमएसपी से अधिक कीमत पर अपनी उपज बेचने के लिए स्वतंत्र हैं और साथ ही उनको स्वतंत्रता है, अगर वो एमएसपी से ज्यादा उनको मूल्य मिल रहा है तो वहां पे भी बेच सकते हैं। इस प्रकार किसानों को हमेशा अपनी फसल की बिक्री से कुछ न्यूनतम आय का आश्वासन दिया जाता है, यानी कि उन्होंने जो पैसा लगाया हुआ है वो पैसा उनका कम से कम रिकवर हो सके, इसलिए गवर्नमेंट जो है वो एमएसपी नीति के तहत उनके जो भी आ, उपज का समर्थन मूल्य होता है उसको तय कर देती है ताकि किसानों को उससे घाटा ना हो। तो ये भी एक नीति अच्छी है किसानों के उत्पादन को अच्छा मूल्य देने के लिए। अब समझते हैं उभरते वैकल्पिक विपणन क्षेत्र। तो और भी बहुत सारे जो विपणन क्षेत्र हैं वो उभर कर सामने आए हैं जो किसानों को मदद करते हैं। पहला, किसान बाजार की उत्पत्ति। किसान उपभोक्ताओं द्वारा भुगतान की जाने वाली कीमतों में अपना हिस्सा बढ़ा सकते हैं यदि वे सीधे उपभोक्ताओं को अपनी उपज बेचते हैं। तो एक ये भी तरीका, अगर किसान किसान जो है वो ज्यादातर अपने उपभोक्ताओं को डायरेक्ट अगर सामान बेचें तो उससे उनको ज्यादा फायदा हो सकता है, बिचौलियों का खतरा नहीं रहेगा। तो इसलिए परिणाम स्वरूप किसान बाजार की अवधारणा शुरू की गई है ताकि छोटे किसानों को सीधे उपभोक्ताओं तक पहुंच प्रदान करके बिचौलियों को खत्म करके बढ़ावा दिया जा सके। और इन चैनलों के कुछ उदाहरण भी है। तो वो, वो क्या करते हैं भाई, किसान डायरेक्ट जो इन्वॉल्व हो जाते हैं उत्पादकों, यानी वो उत्पादन करेंगे और उत्पादन के बाद जो भी उपभोक्ता हैं उनको डायरेक्ट बेचेंगे, तो इससे बिचौलियां जो होते हैं वो कम हो जाते हैं और उनको उनके दाम का अच्छा मूल्य भी मिल जाता है। जैसे पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में अपनी मंडी ये किसानों द्वारा बनाई हुई है, पुणे में हदसपर मंडी, आंध्र प्रदेश में रायसू बाजार और उजावर सैंडी तमिलनाडु में किसान बाजार। तो ये सारे जो हैं वो किसानों द्वारा शुरू गई जो मंडियां हैं जहां से किसान जो होते हैं डायरेक्ट जो होते हैं अपना सामान को बेच सकते हैं, उनको ज़्यादा फायदा भी मिलता है। राष्ट्रीय और बहुराष्ट्रीय कंपनियों के साथ गठबंधन दूसरा तरीका ये है, वो क्या कर सकते हैं कि राष्ट्रीय और बहुराष्ट्रीय कंपनियां उनके साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो कई राष्ट्रीय और बहुराष्ट्रीय फास्ट फूड चेन किसानों के साथ अनुबंध गठबंधन में तेजी से प्रवेश कर रही हैं। वे किसानों को वांछित गुणवत्ता से कृषि उत्पादन, सब्जियां, फल आदि उगाने के लिए प्रोत्साहित करती है। तो बहुत सारी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियां हैं जो किसानों से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करती हैं, वो उनको पैसा वगैरह सब कुछ प्रोवाइड करवाती हैं और वो कहती है भाई आप ये सारा जो अनाज उत्पादन करो, जब आपका अनाज हो जाएगा तो उस अनाज को हम ही खरीद लेंगे। तो इसका भी फायदा होता है किसानों को। तो ये भी एक अच्छी नीति देखने को मिलती है जो किस, जहां किसान डायरेक्ट अपने उत्पादन को बेच सकते हैं। फसल उत्पादन का विविधीकरण एक ये भी तरीका है। इसमें एकल फसल प्रणाली से बहु फसल प्रणाली में बदलना बदलाव शामिल है, यानी एक फसल से ज्यादा को उगाना, उससे भी फायदा हो सकता है। इसमें खाद्यान्न से नकदी फसल तक फसल पैटर्न में बदलाव, फसल तक पैटर्न में बदलाव शामिल है, यानी कि अगर हम क्या करें खाद्यान्न फसलों से ज्यादा अगर हम व्यावसायिक फसलें उगाएं तो उससे भी फायदा मिल सकता है। तो ये भी एक तरीका है। इसका मुख्य उद्देश्य पदार्थ की खेती और वाणिज्य खेती में बदलाव को बढ़ावा देना है, ठीक है ना। तो हम क्या कर सकते हैं, इसमें मेन कारण यही होता है कि जो खाद्यान्न फसलें हैं वो कम दाम देती हैं। अगर हम व्यावसायिक फसलें उगाएं, ठीक है, जैसे गन्ना वगैरह हो गया, जूट वगैरह, कपास वगैरह, तो वो ज़्यादा हमें क्या देती हैं, पैसा आय देती हैं, तो उसमें बदलाया जा सकता है। बहुफसल प्रणाली किसानों की विषम फसलों पर निर्भरता को कम करती हैं क्योंकि वे विभिन्न प्रकार की फसलें उगाने में लगे हुए हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि अगर बहुफसल प्रणाली हो जाती है तो उससे किसानों को फायदा ज्यादा होगा क्योंकि एक से ज्यादा अनाजों को वो क्या कर सकते हैं, बेच सकते हैं। उत्पादन गतिविधियों में विविधीकरण हो सकता है, ठीक है। एक तो फसल उत्पादन का हम विविधीकरण कर सकते हैं, दूसरा उत्पादन गतिविधियों का भी विविधीकरण कर सकते हैं। इसमें अन्य गैर कृषि क्षेत्र में वैकल्पिक रोजगार अवसर शामिल हो सकते हैं, यानी यहाँ पे क्या होगा, अगर ज्यादा उत्पादन होगा, ज्यादा लोगों की जरूरत होगी, तो यहाँ पर क्या मिलता है, एक वैकल्पिक रोजगार मिलता है। यह स्थायी आजीविका के वैकल्पिक रास्ते को प्रदान करता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लोगों को मिलती है कि अस्थायी आजीविका भी मिल जाती है। गैर कृषि गतिविधियों में पशुपालन, मत्स्य पालन आदि जैसे सौरखंड भी शामिल है, ठीक है ना। तो क्या किया जा सकता है यहाँ पर कि किसान क्या कर सकते हैं, खेती के साथ साथ पशुपालन और इन सब चीजों को भी करके ज्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो ये चीज भी इंपॉर्टेंट है किसानों के उत्पादन के लिए।
अब समझते हैं रोजगार के गैर कृषि क्षेत्र। ये तो हमने समझ लिया कि जो ग्रामीण विकास है वो कृषि पर डिपेंड करता है और कृषि से बहुत सारे लोगों को रोजगार भी मिलता है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र के अंदर कुछ ऐसे भी रोजगार हैं जो गैर कृषि रोजगार हैं, जहां से भी हम क्या कर सकते हैं, आय अर्जित कर सकते हैं या उनको वहां से भी क्या हो सकता है, फायदा हो सकता है। तो ये कौन-कौन से गैर कृषि क्षेत्र हैं? सबसे पहला पशुपालन, फिर आता है हमारा डेयरी उद्योग, फिर आता है मत्स्य पालन, फिर आता है उद्यान विज्ञान और फिर आता है सूचना प्रौद्योगिकी। तो ये भी कुछ महत्वपूर्ण गैर कृषि संस्थान हैं जहां से आय और रोजगार को सृजित किया जा सकता है। ठीक है, तो इनको समझते हैं। पशुपालन सबसे पहले समझते हैं। पशुपालन, भारत के किसान समुदाय मिश्रित कृषि पशुधन व्यवस्था का अनुकरण करते हैं। इसमें गाय, भैंस, बकरी और मुर्गी, बत्तख आदि का पालन किया जाता है। तो भारत के अंदर कृषि के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है और इसमें कुछ महत्वपूर्ण जो हैं जानवर हैं और पक्षी हैं, उनको पाला जाता है जिससे उनको आय प्राप्त होती है। मवेशियों के पालन से परिवार की आय में स्थिरता के साथ साथ ही खाद्य सुरक्षा, परिवहन, ईंधन, पोषण आदि की व्यवस्था भी प्राप्त होती है। तो ग्रामीण जो लोग होते हैं वो मवेशियों को पालते हैं तो उनसे तो उनको फायदा होता ही होता है, साथ में उनको क्या होता है, परिवहन यानी गाय भैंस के गोबर से वो लोग उपले वगैरह बनाना, ठीक है, ईंधन का यूज कर लेते हैं, ठीक है, और खा पोषक पोषण के लिए जानवरों के मांस वगैरह पोषण के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इन ये क्या देते हैं, आय में स्थिरता देते हैं, ठीक है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। आज पशुपालन क्षेत्र देश के सात करोड़ छोटे व सीमांत किसानों और भूमिहीन श्रमिकों को आजीविका कमाने का विकल्प देता है। साथ ही महिलाएं भी बड़ी संख्या में रोजगार पा रही हैं। तो ये सारे जो है इंपॉर्टेंट है काफी लोगों के लिए जिनके पास जमीनें वगैरह नहीं है, तो वो लोगों को रोजगार दे रहे हैं। साथ ही महिलाओं को भी जो ग्रामीण स्तर पर छोटे पैमाने पर इनको भी क्या मिल जाता है, एक रोजगार मिल जाता है और ये यहाँ से अच्छा पैसा कमा लेते हैं। इसमें सबसे बड़ा अंश अट्ठावन प्रतिशत तो मुर्गी पालन का है। अन्य पशुओं में ऊंट, गधे, घोड़े आते हैं। सबसे निम्न स्तर पर खच्चरों तथा टट्टुओं को पाला जाता है। तो ये वो क्षेत्र जो होते हैं, जो हमारे पर्यटन क्षेत्र होते हैं, वहां पे इनको ज्यादा धार्मिक स्थलों पर देखा जाता है, ठीक है। बाकी सबसे ज्यादा अगर हमारे यहाँ देखे जाएं तो जो हो गए मुर्गी हो गया, मुर्गी पालन हो गया, बकरी पालन हो गया, ये ज्यादा पैमाने पे देखने को मिलता है, ठीक है। भेड़ पालन हो गया, तो इससे काफी आय के रोजगार जो है वो सृजित होते हैं। पशुपालन उद्योग में सुधार, तो भारत के अंदर जो पशुपालन उद्योग है उसमें भी कुछ सुधार की जरूरत है। यद्यपि संख्या बल की दृष्टि से तो हमारा पशुधन बहुत ही प्रभावशाली दिखाई देता है, पर अन्य देशों की तुलना में उसके उत्पादन का स्तर बहुत ही न्यून है। तो हमारे यहाँ जो आ, किसान जो होते हैं वो पशुपालन वगैरह करते हैं तो वो उतने उच्च दर्जे का नहीं होता, बहुत सारी समस्याएं होती हैं, बीमारियां हो जाती हैं पशुओं को, और भी बहुत सारी समस्या हो जाती हैं जिनका हमारे यहाँ निवारण देखने को नहीं मिलता है। तो उच्च उच्च स्तर की जो हमारे यहाँ पशुपालन की गतिविधियां नहीं देखने को मिलती है। यहाँ पशुओं की नस्ल सुधारने तथा उत्पादन वृद्धि के लिए नई उन्नत प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो यहाँ पे क्या किया जाना चाहिए कि नई प्रौद्योगिकी को लाना चाहिए, ठीक है ना, तो जिससे क्या हो सके उनकी नस्लों को सुधारा जा सके, उनकी बीमारियों को देखा ठीक किया जा सके। तो ये बहुत जरूरी है भारत के अंदर पशुपालन की।
छोटे व सीमांत किसानों और भूमिहीन श्रमिकों को बेहतर पशुधन उत्पादन के माध्यम से धारणीय रोजगार विकल्प का स्वरूप प्रदान किया जा सकता है। तो जिनके पास, जो छोटे किसान हैं या जिनके पास जमीनें नहीं हैं, तो वो पशुपालन के द्वारा अपना अच्छे से गुजार बसर कर सकते हैं। तो इसके लिए बहुत सारे प्रावधान करने भी जरूरी हैं, तो इससे भी काफी फायदा हो सकता है। दूसरा देखते हैं डेयरी उद्योग। 2019 में भारत में 303 मिलियन मवेशी थे, जिनमें से 110 मिलियन भैंसें थी। ठीक है, तो हमारे यहाँ भैंसों का पालन जो है काफी उच्च स्तर पर किया जाता है। 1951 से 2016 की अवधि में देश में दुग्ध उत्पादन लगभग 10 गुना बढ़ा है। इसका मुख्य श्रेय ऑपरेशन फ्लड यानी दूध की बाढ़ को दिया जाता है, या दुग्ध क्रांति भी कहा जाता है। तो हमारे यहाँ जो है गाय और भैंसें इसलिए ज्यादा पाली जाती हैं ताकि उनसे जो है वो डेयरी प्रोडक्ट ज्यादा बनाए जाते हैं। ठीक है, और भारत के अंदर जो है उन्नीस सौ इक्यावन से 2016 की अवधि में पशुओं की संख्या भी काफी बढ़ी है और साथ ही दुग्ध उत्पादन भी काफी बढ़ा है। तो इसकी शुरुआत अगर हम देखें तो इसकी शुरुआत जो हुई थी वो हुई थी गुजरात में। ये एक ऐसी प्रणाली है जिसके अंतर्गत सभी किसान अपना विक्रय योग्य दूध एकत्रित कर उसकी गुणवत्ता के अनुसार प्रसंस्करण यानी उनको रख सकते हैं, सेव कर सकते हैं, प्रिजर्व कर सकते हैं। ठीक है ना, जैसे फ्रीजर बड़े-बड़े होते हैं वहां पर सुरक्षित रखा जा सकता है जो काफी समय तक चलते हैं। और फिर उसे शहरी केंद्रों में सहकारिताओं के माध्यम से बेचा जाता है और उसके बाद उनको कहाँ बेचा जाता है, बाजारों में, शहरी बाजारों में बेचा जाता है। तो ये आय के बहुत अच्छे स्रोत हैं और दिन पर दिन जो इनकी मांग जो है वो काफी बढ़ी है। पहले ये गुजरात प्रदेश से शुरू हुआ था, इसके बाद देश के अन्य प्रांतों में उसी का अनुकरण किया जा रहा है और गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब और राजस्थान प्रमुख दुग्ध उत्पादन राज्य हैं। तो यहाँ पर बड़ी मात्रा में आजकल दुग्ध उत्पादन हो रहा है और दूध से संबंधित बहुत सारे प्रोडक्ट जो है वो मार्केट में बेचे जा रहे हैं, जो आय का एक अच्छा स्रोत बनकर उभरे हैं। साथ ही अब मांस, अंडे तथा ऊन आदि उत्पादन क्षेत्र के विविधीकरण की दृष्टि से महत्वपूर्ण सह उत्पादन सिद्ध हो रहा है। ठीक है, और साथ ही क्या है, अब अंडे हो गए, मांस हो गए, तो इनसे भी जो है एक तरह से देखा जाए तो काफी फायदा हो रहा है किसानों को जो ग्रामीण स्तर पर काम करते हैं इन सब के लिए। मत्स्य पालन, मछली पालन, मछुआरों के समुदाय तो प्रत्येक जल जलगार को माँ या दाता मानते हैं। सागर हो गए, महासागर हो गए, सरिताएं, झीलें, प्राकृतिक तालाब, प्रवाह आदि इनके जीवन दीपक स्रोत बन जाते हैं। तो जो भी छोटे बड़े पानी के स्रोत हो गए जहां पर मछलियों का पालन किया जा सकता है, तो ये मछुआरों के लिए उनकी आय का एक महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं, इसलिए उसको क्या कहते हैं, उसको माँ या दाता भी कहते हैं। आजकल देश के समस्त मत्स्य उत्पादन का 65% अंतर्वृत्तीय क्षेत्रों से तथा 35% महासागरीय, यानी जो नदियां वगैरह हो गई, नहरें वगैरह हो गई, वहां से यानी देश के अंदर 65 प्रतिशत जो क्षेत्र हैं वहां से और 35 प्रतिशत यानी जो सागर हैं वहां से जो है वो मछलियां को पकड़ा जाता है। यह मत्स्य उत्पादन सकल घरेलू उत्पादन का 0.9 प्रतिशत है और मत्स्य उत्पादों में प्रमुख राज्य में पश्चिम बंगाल, केरल, गुजरात, महाराष्ट्र और तमिलनाडु है। ठीक है, तो जो भी समुद्र के तटवर्ती इलाके हैं और जहां पर पानी की अच्छी सुविधाएं हैं वहां पर क्या होता है, मत्स्य पालन किया जाता है और ये भी एक अच्छा स्रोत है आय का। भारत में बजटीय प्रावधानों में वृद्धि और मत्स्य पालन एवं जल कृषि में नवीन प्रौद्योगिकी ने उस उद्योग को बढ़ाया है। तो गवर्नमेंट भी इसके लिए काफी काम कर रही है। मछुआरों के परिवारों को एक बड़ा हिस्सा निर्धन है। इस वर्ग में व्याप्त निम्न रोजगार, निम्न प्रति व्यक्ति आय, अन्य कार्यों की और श्रम के प्रवाह का अभाव, उच्च निरक्षरता दर तथा गंभीर ऋणग्रस्तता इन मछुआरा समुदाय से आजकल जूझ रहे हैं। तो इनकी सबसे बड़ी समस्या ये बेचारे गरीब परिवार से होते हैं, निरक्षर होते हैं, इनके पास शिक्षा नहीं होती, इनके पास छोटे छोटे जो भी इनके जो भी सामान होते हैं उसके द्वारा ये क्या करते हैं, मछली पालन या मछली पकड़ते हैं और उन्हीं से अपना गुजारा बसर करते हैं। तो ये भी इनके लिए काफ़ी समस्या वाली चीज़ें हैं जिस पर गवर्नमेंट को थोड़ा ध्यान देना चाहिए। और सबसे बड़ी समस्या है कि जब कुछ समस्याएं प्राकृतिक आपदा या विपदा आ जाती है तो इनको सबसे ज़्यादा समस्या होती है और उस टाइम ये ऋण लेते हैं और ऋण के चक्कर में इनको भी क्या होता है, ऋण के जाल में फंसना पड़ जाता है और बहुत मजबूरी में ये लोग अपना गुजर बसर करते हैं। यद्यपि महिलाएं मछलियां पकड़ने के काम में नहीं लगी हैं, पर 60 प्रतिशत निर्यात और 40 प्रतिशत आंतरिक मत्स्य व्यापार का संचालन उन्हीं के हाथों में है। तो मछलियां जो है वो पकड़ के तो महिलाएं नहीं लाती हैं, लेकिन इनका व्यापार, इनको बेचना, इन सब गतिविधियों में महिलाओं का योगदान ज्यादा देखने को मिलता है। मत्स्य पालन उद्योग में सुधार, तो इसमें सुधार कैसे किया जा सकता है? तो मछली पालन में पहले से ही पर्याप्त वृद्धि हो चुकी है, तथापि मछली पालन में अधिक्य से संबंधित प्रदूषण की समस्या को नियमित करना बहुत जरूरी है। ठीक है, क्योंकि क्या किया जाता है, नदियों, नहरों और समुद्र में इतना ज़्यादा कचरा फैल दिया जाता है कि मछुआरे जो हैं उनको बड़ी समस्या आती है इन सब चीज़ों को पकड़ने में या फिर मछली वगैरह पकड़ने में, क्योंकि जब ये अपना जाल वगैरह डालते हैं तो उसमें कूड़ा कचरा ज़्यादा आ जाता है, तो इनको बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। तो ये सबसे बड़ी समस्या है इनके लिए। मछुआरा समुदाय के कल्याण का कार्य इस प्रकार पुनर्रचना करनी होगी कि उनके लाभ दीर्घकालीन हों और उनकी आजीविका का साधन बन सके। तो उनके लिए कुछ महत्वपूर्ण जो है चीज करने की जरूरत है ताकि उनका जो फायदा हो वो काफी समय तक रहे, ऐसा नहीं कुछ समय के लिए। उद्यान विज्ञान, ठीक है, बागबानी जिसे कहा जाता है। प्रकृति ने भारत को ऋतुओं और मृदा की विविधता से संपन्न किया है, उसी के आधार पर भारत में अनेक प्रकार के बागान उत्पादों को अपना लिया है। तो भारत में भारत में जो है वो विविधीकरण देखने को मिलता है, अलग अलग जलवायु है, अलग अलग मिट्टी है, तो इसलिए भारत ने भी क्या किया है, अलग अलग प्रकार के फसलों, फूलों और सब्जियों को क्या करते हैं, उगाया जाता है।
इनमें प्रमुख है फल सब्जियां, रेशेदार फसलें, औषधियां, सुगंधित पौधे, मसाले, चाय, कॉफी। तो ये सब जो है भारत के अंदर बड़े पैमाने पर इनका भी उद्यानों का उत, उत, इन जो उद्यान है इनका उत्पादन किया जाता है। रोजगार के साथ साथ भोजन और पोषण उपलब्ध कराते हैं। तो ये दोनों काम होता है यहाँ पर, एक तो उनको पोषण भी मिल जाता है और साथ साथ में यहाँ पे रोजगार भी मिलता है। भारत में बागवानी क्षेत्र समस्त कृषि उत्पादन का लगभग एक तिहाई और सकल घरेलू उत्पाद का छह प्रतिशत है, ठीक है। तो ये भी हमारे जीडीपी में इसका भी छह प्रतिशत का योगदान देखने को मिलता है। भारत आम, केला, नारियल, काजू जैसे फलों और अनेक मसालों के उत्पादन में तो आज विश्व का अग्रणीय देश माना जाता है। कुल मिलाकर फल सब्जियों के उत्पादन में हमारा विश्व में दूसरा स्थान है। तो फल उत्पादन में भी देखा जाए तो भारत जो है वो दूसरे स्थान पर है। पुष्परोपण, पौधशाला की देखभाल, संकर बीजों का उत्पादन, ऊतक संवर्धन, फल फूलों का संवर्धन, खाद्य प्रसंस्करण ग्रामीण महिलाओं के लिए अब अधिक आय वाले रोजगार बन गए हैं। तो महिलाएं क्या करती हैं नॉर्मली बागबानी वगैरह वगैरह हो गई, ठीक है ना, और अलग अलग प्रकार के पुष्पों का रोपण करना, नई नई तकनीकों से नए नए पौधों का संवर्धन करना, ठीक है, नए नए फल और फूलों को बनाना, तो ये सब जो चीजें हैं वो काफी रोजगार दे रही हैं लोगों को, ठीक है ना, खासकर महिलाओं को। तो ये जो ये क्षेत्र है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है भारत के ग्रामीण विकास के लिए। उद्यान विज्ञान यानी बागवानी में सुधार, तो इसमें सुधार क्या क्या किया जा सकता है? तो बागबानी एक धारणीय रोजगार है, विकल्प के रूप में उभरा है और इसे महत्वपूर्ण प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। तो इसे काफी प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए क्योंकि काफी अग्रणीय व्यवसाय है ये। इसे और बढ़ावा देने के लिए बिजली, शीतगृह व्यवस्था, विपणन माध्यमों के विकास, लघु स्तरीय प्रसारण इकाइयों की स्थापना और प्रौद्योगिकी के उन्नयन और प्रसार के लिए आधारिक संरचनाओं में निवेश की आवश्यकता है। तो इनके लिए भी जो बेसिक सुविधाएं वो प्रोवाइड करवाई दी जाएं तो इनका भी काफी विकास किया जा सकता है और ये हमारे जीडीपी में और ज्यादा अपना योगदान दे सकते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी पांचवा देखते हैं, जो सूचना प्रौद्योगिकी है इसमें रोजगार। सूचना प्रौद्योगिकी ने भारतीय अर्थव्यवस्था के अनेक क्षेत्रों में क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिए। तो हमारे यहाँ सूचना प्रौद्योगिकी है वो काफी विकसित हुई है। इक्कीसवीं शताब्दी में देश में खाद्य सुरक्षा और धारणीय विकास में सूचना प्रौद्योगिकी का, का, का योगदान दे सकती है। तो खाद्य सुरक्षा और धारणीय विकास ये जरूरी है किसी भी देश के लिए। तो ये जो है सूचना प्रौद्योगिकी यानी खाद्य सुरक्षा कैसे करी जाए और हमारा विकास जो है, जो धारणीय विकास यानी अपने पर्यावरण को कैसे सुरक्षित रह के विकास किया जाए, तो सूचना प्रौद्योगिकी इसमें काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। सूचनाओं और उपयुक्त सॉफ्टवेयरों का प्रयोग कर कृषि क्षेत्र में तो इसके विशेष योगदान हो सकते हैं। इस प्रौद्योगिकी के द्वारा उद्यमीन तकनीक, कीमतों, मौसम तथा विभिन्न फसलों के लिए मृदा की दशाओं की उपयुक्तता की जानकारी का प्रसारण हो सकता है। यानी कौन से समय में कौन सी फसल को कितने टेम्परेचर में या कौन सी मृदा में कैसे उत्पादन किया जाए, तो ये सारा जो है प्रौद्योगिकी के तरीके समझा जा सकता है और आगे इसका विकास किया जा सकता है।
इसमें ग्रामीण क्षेत्रों में बड़े स्तर पर रोजगार के अवसरों का उत्पादन करने की संभावना भी है। भारत में अनेक भागों में सूचना प्रौद्योगिकी का प्रयोग ग्रामीण विकास के लिए हो रहा है, तो इसमें काफी रोजगार भी सृजित किया जा सकता है, बहुत सारे लोगों को सिखाया जा सकता है, समझाया जा सकता है, जो आगे चल के लोगों को बताएं, तो इसमें काफी अच्छा रोजगार के भी अवसर हैं। ठीक है, भारत में कई चीज जगहों पर ये चीजें शुरू भी हुई हैं और आने वाले समय में इसका विस्तार भी हो सकता है। तो ये भी एक सूचना प्रौद्योगिकी भी जो है वो गैर कृषि क्षेत्र में एक अच्छा योगदान दे सकती है रोजगार के क्षेत्र में। सतत विकास और जैविक खेती। अब समझते हैं कि जो विकास है, यानी जो कृषि क्षेत्र की बात करते हैं तो कृषि का जो विकास है, तो कृषि से हमारे आजकल जो कृषि हो रही है उस कृषि से काफी पर्यावरण को नुकसान हो रहा है। तो कैसे हम पर्यावरण को नुकसान भी ना पहुंचाएं और एक अच्छी खेती कर सके, तो इसका एक विकल्प हमें देखने को मिलता है जैविक खेती के रूप में। हाल ही के वर्षों में रासायनिक आधारित उर्वरकों और कीटनाशकों के हानिकारक प्रभावों के बारे में जागरूकता में काफी वृद्धि हुई है। तो बहुत सारे लोगों को पता लगा है जो भी हम खनिज संसाधनों का यूज करते हैं या जो भी हम उर्वरकों का यूज करते हैं या जो भी कीटनाशकों का यूज करते हैं वो हमारे लिए काफी जो है नुकसानदेह है। तो इसलिए इनको कैसे कम किया जाए, इस चीज पर काफी बहस चलती है। पारंपरिक कृषि रासायनिक उर्वरकों और जहरीली कीटनाशक आदि पर बहुत अधिक निर्भर करती है जो खाद्य आपूर्ति में प्रवेश करते हैं, जल स्रोतों में प्रवेश करते हैं। यानी आज की जो हम टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं, प्रौद्योगिकी का यूज कर रहे हैं, नए उर्वरक खाद कीटनाशक का यूज कर रहे हैं, तो ये क्या कर रहे हैं, ये हमारे पानी को प्रदूषित कर रही है, जमीन को प्रदूषित कर रही है, साथ ही मनुष्य के सेहत के साथ भी खिलवाड़ हो रहा है। पशुधन और को नुकसान पहुंचाते हैं, मिट्टी को नष्ट करते हैं और प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र को भी नष्ट कर रहे हैं। यानी जो हमारा पारिस्थितिक तंत्र है वो भी बिगड़ रहा है इन सारे उर्वरक और कीटनाशकों की वजह से। तो इसलिए ऐसी तकनीक विकसित करने के प्रयास के लिए किए गए जो पर्यावरण के अनुकूल हो और सतत विकास के लिए आवश्यक हो। ऐसी ही एक पर्यावरण अनुकूल तकनीक है जैविक खेती। तो ऐसे लिए खेती के ऐसे संसाधनों का विकास किया जाए जिससे पर्यावरण को नुकसान भी ना हो और खेती भी की जा सके। तो ऐसा ही एक विकल्प उभर कर आया है जैविक खेती का। जैविक खेती क्या है? जैविक खेती कृषि का वह रूप है जिसमें सिंथेटिक रासायनिक उर्वरकों का उपयोग नहीं किया जाता। यानी यहां पर हम सिंथेटिक रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक, इन सब चीजों का उपयोग नहीं करेंगे और आमतौर पर पर्यावरण अनुकूल तकनीकों का उपयोग किया जाता है। जैविक खेती सुरक्षित और स्वस्थ भोजन, यानी एक तो क्या होती है वो सुरक्षित होती है और दूसरा जो भोजन होता है इससे वो स्वस्थ आता है की प्रक्रिया है। जैविक फार्मिंग वह प्रणाली है जो पारिस्थितिक संतुलन को बनाए रखती है। यानी जो जैविक खेती उससे क्या फायदा है? जैविक खेती से यह फायदा है, एक तो स्वास्थ्य अच्छा रहता है, पर्यावरण संतुलन बना रहता है, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट एक खेती के रूप में जो हम देखते हैं, कृषि के क्षेत्र में देखते हैं, जैविक फार्मिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट बनकर उभरी है।
जैविक खेती के लाभ क्या हैं? तो जैविक खेती मिट्टी की संरचना और उर्वरता को बनाए रखने में मदद करती है, यानी ये मिट्टी को खराब नहीं करती है, उसकी उर्वरता क्षमता को नहीं छीनती है, ठीक है। और ये दीर्घकालीन खेती संभव है, यहाँ लंबे समय तक खेती की जा सकती है। ज्यादातर क्या होता है आजकल हम जब बिना उर्वरक के कहीं खेती करी ही नहीं जा सकती, जबकि यहाँ ये एक दीर्घकाल खेती का जो है संभावना देती है। जैविक फसलें सिंथेटिक रसायन, कीटनाशकों और उर्वरकों के बिना उगाई जाती हैं, इसलिए ये स्वास्थ्यवर्धक होती हैं, यानी इसमें स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी होती हैं और सुरक्षित होता है हमारा स्वास्थ्य। यह पद्धति विभिन्न प्रकार की फसलों और पौधों को बढ़ावा देती है, जिससे पारिस्थितिक तंत्र में विविधता बनी रहती है। यानी ये जो फसलें हैं, यानी जो जैविक खेती होती है, वो किसी एक फसल को नहीं और भी फसलों को उगने में महत्वपूर्ण योगदान देती हैं। जो कि कई ऐसी फसलें होती हैं जो सिंथेटिक, जो हम कीटनाशक या जो भी हम उर्वरक यूज करते हैं तो उससे बहुत सारी फसलें जो होती हैं वो नष्ट भी हो जाती हैं, खराब भी हो जाती हैं, उसको सह नहीं पाती हैं। तो ये क्या करती है, पारिस्थितिक तंत्र को बनाने में बहुत सारी जो अन्य फसलें हैं उनको भी उगने में मदद करती है। जैविक खेती के इस्तेमाल होने वाले कंपोस्ट और हरी खाद मिट्टी की जल धारणा क्षमता बढ़ती है, क्योंकि यहाँ पर हरी खादों का उपयोग होता है तो जल की जो धारणता है वो भी बढ़ती है, जिससे जल संरक्षण होता है। जैविक खेती अक्सर स्थानीय बाजारों और छोटे किसानों के लिए फायदेमंद होती है, जो सामुदायिक विकास को बढ़ावा देती है। तो ये सामुदायिक तौर पर यानी छोटे स्तर पर जो इससे काफी फायदा होता है किसानों को, और इस सामाजिक एकता को भी यह बढ़ाती है। जैविक खेती के समक्ष चुनौतियां। अब जैविक खेती की चुनौतियां क्या हैं, जैविक खेती क्यों इतनी आसान नहीं है, क्यों नहीं करी जा सकती जैविक खेती? नई तकनीक अपनाने के लिए किसानों की ओर से जागरूकता और इच्छा शक्ति पैदा करके जैविक खेती को लोकप्रिय बनाने की आवश्यकता है। जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए एक उचित कृषि नीति की गंभीर आवश्यकता है, यानी इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक नीति बनानी पड़ेगी और नीति के तहत लोगों को समझाना पड़ेगा, किसानों को बताना पड़ेगा, तभी जाके जैविक खेती को हम आगे प्रोत्साहन दे सकते हैं। बुनियादी ढांचे और विपणन सुविधाओं की कमी, जैविक खेती अपर्याप्त बुनियादी ढांचे और विपणन सुविधाएं की समस्याओं का सामना करती है। तो इनको विपणन केंद्र वगैरह भी नहीं मिल पाते हैं और उन सब की सुविधाएं भी नहीं है, इसलिए भी जो है ये जो है जैविक खेती जो आगे बढ़ नहीं पाती है। कम उपज वाली जैविक खेती में आधुनिक कृषि खेती की तुलना में शुरुआती वर्षों में कम उपज होती है और नतीजतन छोटे और सीमांत किसानों को बड़े पैमाने पर उत्पादन के लिए अनुकूलन होना मुश्किल लगता है। यानी जैविक खेती जो है वो उत्पादन कम देती है। अगर वो उत्पादन कम देगी, छोटे और सीमांत किसान है, उनका पूरा का पूरा जो आय और रोजगार है वो किस पे डिपेंड करता है, वो उत्पादन पे ही डिपेंड करता है, और वो ज़्यादा से ज़्यादा कम खेतों में ज़्यादा उत्पादन करना चाहते हैं, तो जैविक खेती जो है उनको उस तरह की आय नहीं दे पाती है, तो इसलिए लोग जैविक खेती नहीं करना चाहते। छिड़काव किए गए उत्पादकों की तुलना में जैविक उत्पादों का उत्पादन कम होता है, तो जैविक खेती में फसलों के विकल्प भी सीमित हैं। ठीक है, तो सबसे बड़ी समस्या यही है कि इनका उत्पादन कम होता है और साथ ही उत्पादन के साथ साथ क्या है, यहाँ पर विकल्प भी बहुत सीमित है, यानी बहुत कम ऐसी फसलें हैं जो जैविक खेती के द्वारा उगाई जा सकती हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि उन पर छिड़काव नहीं किया जाता, तो उस पर कीटनाशक और ये सब चीज़ें क्या करते हैं, अपना घर बना लेते हैं और वो क्या करते हैं, खराब कर देते हैं। तो ये सबसे बड़ी समस्या है, यानी हमारे यहाँ जैविक खेती जो है बहुत ही समस्याओं से ग्रसित है। तो जैविक खेती जो है वो करना इतना आसान नहीं होता, इसलिए हर कोई जैविक खेती करता भी नहीं। तो बहुत सीमित मात्रा में हमारे यहाँ जैविक खेती होती है। Thanks for watching, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपके कोई कमेंट है तो कमेंट कर दीजिए। Thank you.